तिरुपति बालाजी के प्रशाद में जिस तरीके की मिलावट की बाते हम लोगों को सुनाई पड़ रही हैं ये बहुत दुखद है आत्मा का बद करने जैसा है आजाद देश में कोई सनातनियों की भावना से इतना बड़ा खिलवार कर सकता है और वो भी प्रदेशिक सरकार के संड़क्षन में या उसकी देख रेख में जो भी वो मेरी समस्ये पर है हम लोगों के समिधान में यह कहा गया कि सब लोग अपनी अपनी पूजा पद्धिती अपने अनुसार मानेंगे लेकिन क्या समिधान में यह permission है कि हमारी पूजा पद्धिती पर अधिकार प्रदिशिक सरकार का होगा या उस पे committee बना के रखी जाएगी अत्वा उसमें मिलावट होगी अत्वा उसमें भी कुछ ऐसी चीजें मिला दी जाएगी जिसे सनातनियों का धर्म बरबाद हो जाएगा तिरुपति बाला जी में जिस तरीके के पवितृता का ध्यान रखा जाता है हम सब जानते लेकिन जिस तरीके के न्यूज आ रही है ये ठीक नहीं और अगर ये सच है तो निश्शित तोर पर हम सब सनातनियों के साथ बहुत बड़ा आगात हो रहा है दूसरी बात हम सब सनातनियों को बार-बार कहा जाता है सांती रखें तो आप बताईए जूस में मिल रहा है मुत्र भोजन में मिल रहा है ठूक और प्रसाद में मिल रही है मिलाबट जो कि मां सित्याद से सम्मंदित है क्या करें क्या सनातनियों के बाप जुद भी चुप होना चाहिए नहीं यह अगर सच है तो इसके अगेंस्ट कि सब के पीछे कौन सा है कौन व्यकति है पहले यह पता करें और फिर इसके अगेंस्ट में इतनी कठोर कारवाई हो कि दुबारा किसी का साहास नहों हो सके यह मैं भ़ार सरकार से और सुप्रीम कोड से भी निवेदन करूँगा कि अगर आप भी सम्मेदान के तहत है न तो आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि आप इस पर गहन जाच करके जल्दी से जल्दी जाच करके दोशियों को बहुत बड़ी सजा दें इतनी बड़ी सजा दें कि बस उन्हें पता चले और सनातनियों से निवेदन करेंगे भगवान को नहीं बचा सकते भगवान के सम्मान को नहीं बचा सकते भगवान के प्रशाद को नहीं बचा सकते भगवान की यात्राओं को नहीं बचा सकते अपने आपको हिंदू कहते हो थोड़ा सोचो जागो और आगे बढ़ो कोई बचाने नहीं आएगा हमें खुद बचना होगा बंगलादेश भारत में न बने इसकी त्यारी हमको और आपको करनी होगी